सब्सक्राइब कीजिए New Tech Advice यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टक्नोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए और ये बिलकुल फिरी है हेलो एन वेलकम फ्रेंड्स मैं आप नाम है शरीफ और आप देख रहे हैं New Tech Advice दोस्तो आज की इस वीडियो में हम सिखेंगे कि आप किसी भी Windows में Windows 7, Windows 8, Windows 10 में अपने किसी भी फाइल या फोल्डर कैसे लॉग कर सकते हैं वो भी बीना किसी थर्ड पार्टी सॉफ्ट्वियर के दोस्तो फोल्डर को पासवर्ड परोटेक्ट करने के बाद इसे वही लोग एकसिस्ट कर पाएंगे जिनके पास इसका पासवर्ड होगा तो दोस्तो ये बहुती कमाल की टिक है आपको ये टिक जान लेनी चाहिए दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरा चाहिए सब्सक्राइब नहीं किया है तो पिलिस दोस्तो वीडियो के नीचे रेट करका सब्सक्राइब का बटन मिल जागा ये बटन दबा कर मेरे चाहिए को सब्सक्राइब कर लें और साथ यूए बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी लेटिस्ट वीडियो की इंफर्मेशन आप तक आचाहिए से पहुँच जाए जब सकती हैं दूस्तो मेरे पास ये एक फोल्डर है नियू टेक एडवाइस के नाम से मैं इसे औपन करता हूँ इसमें मेरा कुछ delete कर देना है और आप जो password अपने folder पर रखना चाहते हैं वो password यहाँ पर type कर देना है तो मैं अपने लिए आप एक password चूज कर लेता हूँ जैसे मैं यहाँ पर चूज कर लेता हूँ GST यहाँ पर password डालने के बाद आपको इस file को जो folder आप log करना चाहते हैं वो उस folder में save कर देना है तो मैं यहाँ फाइल पर जाता हूँ उसके बाद save as पर जाता हूँ जैसे मुझे newtech device नाम से folder इसे log करना है तो मैं इसे open कर लेता हूँ उसके बाद आपको इस folder का कुछ भी नाम डाल देना है जैसे मैं इसका नाम डाल देता हो इसके बाद आपको यहां पर एक extension यूज़ करना है .bat के नाम से इसे यह आपका जो फाइल है यह बैच फाइल बन जाएगी दोस्तों उसके बाद आपको नीचे save as type में क्लिक करना और आप आल फाइल सेट कर लेना है इसके बाद आप चलिए जहां पर हमने इसे save किया है वहाँ पर जाके देख लेते हैं यह वहाँ पर save हुआ की नहीं तो मैं यह new tech advice नाम से मेरा फोल्डर है इसे मैं open कर देता हूँ और आप देख सकते हैं यहाँ यह नाम से जो फाइल थे मारी वहाँ आप save हो चुकी है अब आपको इस फाइल के ऊपर double click करना है इसे open करना है जैसे ही आप इसके ऊपर double click करेंगे आप देखेंगे पाज्यू में ही एक नया फोल्डर क्रेट हो गया है लॉकर के नाम से अब आपकी जो भी आप फाइल से इस फोल्डर में इन फाइल को इस फोल्डर के अंदर copy paste कर देना है करने के बाद दोस्तों आपको यह जो आपकी बैच फाइज है इसके ऊपर double click करना है आपको उसके बाद यह आप से पूछ रहा है आपको यहां पर यह जो फोल्डर के नाप से झायब हो चुका है अब उसे आपको अलोग करना है तो वापस आप फोल्डर उपन करेंगे उसके बाद फिर यह जो बैस फाइल इसके ऊपर double click करेंगे उसके बाद यह आप से बोलाँ है enter password to unlock folder यहां पर जो आपने password पहले select किया था वह password आपको यहां पर type कर देना है उसके बाद interface कर देना है जैसी है आप बहुत करेंगे आपका locker का folder भाप अब यहां आपने फाइलस को एकसेस कर सकते हैं तो लॉटे यूडियों इतना जरूर पसंदा आयो इसे लाइक करें जीर और whilst तक आपने में लुक्ष करें दो क्यां दो फिर्पिलिस दो सब्सक्राइब करें एंट n qv spor reservation